और OP Yadav हमारे सहयोगी दिल्ली से हमारे साथ जुड़ रहे हैं। आइए स्थिति क्या कहती है उस पर नजर डालते हैं। ओपी गुड मॉर्निंग, और उसी के साथ क्या स्थिति यहाँ पर नजर आ रही है और अभी आने वाले समय के लिए क्या दिशा निर्देश अभी भी जारी किए गए हैं और मौसम विभाग क्या कह रहा है, मौसम को लेकर क्या आराम मिल पाएगा या अभी सर्दियां और बढ़ेंगी?
ठंड से ठिठुरा उत्तर भारत आज मिल सकती है हालांकि फौरी राहत, लेकिन सर्दी फिर से दिखाएगी कल से तीखे तेवर। जी हां, एनसीआर सहित राजधानी दिल्ली और उत्तर भारत में कड़ाके की ठंड पड़ रही है और पारा कई जगह शून्य से नीचे जा चुका है। हालांकि शीतलहर और ठंड के साथ साथ कोहरा बढ़ने से विजिबिलिटी बहुत कम हो गई है। दिल्ली के कई इलाके ऐसे हैं जहां 25 मीटर की विजिबिलिटी सुबह मॉर्निंग में देखी गई है। इसके अलावा पंजाब, बठिंडा, आगरा ऐसी जगह जहां पर पारा शून्य से नीचे देखा गया है। लेकिन दिल्ली में अगर बात करें तो दिल्ली में औसत तापमान, न्यूनतम तापमान की बात करें तो तीन डिग्री कम देखा गया है और अभी आज सुबह का तापमान तीन दशमलव आठ डिग्री दर्ज किया गया है। लोधी रोड पे सुबह पाँच बजे तीन दशमलव छः डिग्री तापमान दर्ज किया गया, जो पिछले साल के औसत समान अवधि की तुलना में तीन डिग्री अधिक है। हालांकि इस तरह की जो संभावनाएं जो सर्दी के दौरान देखी जाती है वो सामान्य आंकी जाती है, लेकिन इस बार दो पश्चिमी विभागों की दूरी बढ़ने की संभावना के चलती सर्दी एकदम बढ़ गई है। हालांकि मौसम विभाग का मानना है कि आज से इसमें थोड़ी राहत मिलेगी और तापमान में थोड़ा इजाफा होगा, लेकिन तेरह तारीख से फिर से सर्दी बढ़ने की संभावनाएं जताई जा रही है। एक और जहां सर्दी बढ़ी है इससे आमजन अस्त व्यस्त है, वहीं दूसरी ओर जिससे खेती किसानी और किसानों को हालांकि फायदा हो रहा है, लेकिन सर्दी के चलते कई जगह विजिबिलिटी कम होने से वाहनों की आवाजाही बाधित हुई है, रेल और हवाई यातायात भी बाधित हुआ है। आज आज की जो जानकारी है उसके अनुसार तकरीबन दो सौ सड़सठ ट्रेनें इससे प्रभावित हुई है, रद्द कर दी गई है। दिल्ली में भी तकरीबन इक्यासी एक्सप्रेस ट्रेनें हैं वो एक घंटे से सात घंटे की देरी से चल रही है। अगर हवाई यातायात की बात करें तो तकरीबन एक सौ इक्यासी उड़ानें इससे न केवल प्रभावित हुई है बल्कि कई उड़ानें आसमान में सुबह विजिबिलिटी कम होने के चलते उड़ती देखी गई और तीन ट्रेनों को जयपुर, तीन हवाई यातायात की जो मार्ग है उनको जयपुर डाइवर्ट कर दिया गया। तो निश्चित तौर पर इस तरह इस तरह जब मौसम नीचे जाता है, पारा बढ़ जाता है या कोहरा बढ़ता है या धुंध के साथ साथ पाला गिरता है तो न केवल आमजन को परेशानी होती है बल्कि हवाई और रेल यातायात के भी बाधित होने की संभावना बढ़ जाती है। हालांकि मौसम विभाग ने साफ तौर पर कहा है कि आज के बाद थोड़ी इसमें राहत मिलेगी और तापमान में इजाफा होगा, लेकिन तेरह तारीख से फिर से तापमान वापस नीचे जाएगा।
जी।
ठंड और कोहरे के साथ साथ पाला गिरने की संभावनाएं मौसम विभाग ने जताई है।
जी।
जी
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया ओपी इन तमाम जानकारी को साझा करने के लिए। तो खास तौर पर ये जो महीना है गौरव, अगर हम बात करें तो एक्सट्रीम वेदर कंडीशंस होती हैं और इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा जो बुज़ुर्ग हैं और बच्चे हैं उनके लिए ये स्थिति काफ़ी मुश्किल हो जाती है।
हम्म।
इसीलिए हमने देखा कि स्कूल्स में छुट्टियों को बढ़ाया भी गया है।